हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं देवेंद्र स्वागत करता हूं आपका हमारे YouTube channel Deva study point IQ में। साथियों, आज इस वीडियो में मानव शरीर से संबंधित तीस महत्वपूर्ण क्वेश्चन करेंगे। आज हमारा पार्ट फोर है। पार्ट वन टू थ्री में भी हमने तीस तीस क्वेश्चन कवर किए थे। वो वीडियो अभी तक नहीं देखा तो आप चैनल पेज पर या प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, या आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया जाएगा, वहाँ पर जाकर देख लेना साथियों। साथियों, सारे क्वेश्चन सेलेक्टेड है। आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आपके लिए वीडियो इंपॉर्टेंट रहेगा, तो वीडियो को एंड तक देखते रहना है और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस कर देना, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो मिलता रहेगा। तो स्टार्ट करते हैं। तो साथियों, आपका पहला क्वेश्चन है, यदि एक पिता का रक्त वर्ग ए है और माता का ओ है तो उनके पुत्र का कौन सा रक्त वर्ग हो सकता है? साथियों, लास्ट क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट में देना है और जो हमने पिछले वीडियो में आपसे लास्ट क्वेश्चन का आंसर पूछा था उसका आंसर मैं आज इस वीडियो में लास्ट में आपको बताऊंगा, तो वीडियो एंड तक देखते रहना है। साथियों, इसमें आपका राइट हो जाएगा सी ऑप्शन। ठीक है, एक पिता का रक्त वर्ग ए और माता का ओ हो तो उनके पुत्र का रक्त वर्ग कौन सा हो सकता है? तो साथियों, इसमें आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। ठीक है, अगला आपका क्वेश्चन हो जाएगा, कोई भी प्रकार के रक्त वाला व्यक्ति किसी आकस्मिक संकट में किस प्रकार के रक्त वाले आदमी को रक्तदान कर सकता है? कोई भी प्रकार वाला व्यक्ति आकस्मिक संकट में रक्तदान कर सकता है, किस आदमी को रक्तदान कर सकता है? तो बी वाला बी को दे सकता है और ए बी को भी दे सकता है। साथियों, इसमें आपका क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। ए बी सर्वग्राही होता है और ओ होता है वो सर्वदाता होता है। तो साथियों, इसमें आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, दिमाग की किस भाग में भूख लगने व भोजन से तृप्ति की अनुभूति कराने के केंद्र स्थित होते हैं? दिमाग के किस भाग में? तो साथियों, इसमें कौन सा राइट होगा? परमस्तिष्क गोलार्ध में, सेरेबेलम में, हाइपोथैलेमस, मेडुला ऑब्लांगेटा। तो इसमें हो जाएगा आपका हाइपोथैलेमस, सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। सारे क्वेश्चन सेलेक्टेड है, एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है सारे। मानव दिमाग में बुद्धि का केंद्र है। मानव दिमाग में बुद्धि का केंद्र है सेरेबेलम, सेरेब्रम, मेडुला ऑब्लांगेटा, इनमें से कोई नहीं। तो साथियों, इसमें आपका हो जाएगा सेरेब्रम। मानव दिमाग में बुद्धि का केंद्र कौन सा है? सेरेबेलम है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, सेरेब्रम किससे संबंधित है? सेरेब्रम किससे संबंधित है? यकृत से, हृदय से, दिमाग से, नाड़ी से। तो आपका हो जाएगा दिमाग से। सी ऑप्शन राइट हो जाएगा इसमें। अगला आपका क्वेश्चन हो जाएगा, मनुष्य के दिमाग का सबसे बड़ा भाग है। मनुष्य के दिमाग का सबसे बड़ा भाग कौन सा है? इनमें से आपको बताना है कौन सा है। आप भी साथ में कमेंट में आंसर दे सकते हैं और आपको लास्ट में बताना है कि आपके कितने राइट हो रहे हैं। अगर आप साथ में आंसर दो तो बताना है, ठीक है। इसमें आपका राइट हो जाएगा परमस्तिष्क, सी ऑप्शन राइट हो जाएगा इसमें। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, मानव शरीर की किन कोशिकाओं में सबसे कम पुनर्योजन शक्ति होती है? मानव शरीर की किन कोशिकाओं में सबसे कम पुनर्योजन की शक्ति होती है साथियों? मस्तिष्क कोशिकाएं, पेशी, अस्थि, यकृत। तो मस्तिष्क कोशिकाओं साथियों, ए ऑप्शन इसमें राइट हो जाएगा, ठीक है। अगला आपका क्वेश्चन हो जाएगा, तंत्रिका तंत्र की लघुत्तम संरचनात्मक तथा शरीर क्रियात्मक इकाई है। तंत्रिका तंत्र की लघुत्तम संरचनात्मक तथा शरीर क्रियात्मक इकाई है कौन सी है? सेंट्रोन, डेंड्रोन, एक्सान, न्यूरॉन। कौन सी होगी राइट इसमें? इसमें आपकी राइट हो जाएगी साथियों न्यूरॉन। डी ऑप्शन राइट हो जाएगा इसमें। अगला आपका क्वेश्चन हो जाएगा, मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका है। मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका कौन सी है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर एग्जाम में पूछा गया है। डब्ल्यू बी सी, आर बी सी, तंत्रिका कोशिका, इनमें से कोई नहीं। तो मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका कौन सी है? तंत्रिका कोशिका है साथियों, याद कर लेना, सी ऑप्शन राइट हो जाएगा इसमें। अगला क्वेश्चन आपका हो जाएगा, मनुष्य में मेरुदंड से कितनी जोड़ी तंत्रिका निकलती है? मनुष्य में मेरुदंड से कितनी जोड़ी तंत्रिका निकलती है? बारह, तेरह, इकतीस, तैतीस। तो साथियों इसमें आपका राइट हो जाएगा thirty one, C option right हो जाएगा। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन आपका हो जाएगा, प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र कहां पर है? प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र कहां पर है? परमस्तिष्क में, अनुमस्तिष्क, केशरुक रज्जु में, तंत्रिका कोशिका में। तो प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र कहां पर है? सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा साथियों इसमें। ठीक है, अगला आपका क्वेश्चन हो जाएगा, श्वसन की क्रिया संपन्न होती है। श्वसन की क्रिया संपन्न होती है माइटोकॉन्ड्रिया में, हरित लवकों में, राइबोसोम में, लाइसोसोम में। तो श्वसन की क्रिया संपन्न कहाँ होती है साथियों? माइटोकॉन्ड्रिया में। ए ऑप्शन आपका इसमें राइट हो जाएगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो साथियों आपका अगला क्वेश्चन हो जाएगा, मनुष्य में श्वासोच्छ्वास में बाहर निकली वायु में O2 की मात्रा होती है। मनुष्य जब श्वसन लेता है और बाहर छोड़ता है तो उसमें ऑक्सीजन की मात्रा कितनी होती है साथियों? चौदह प्रतिशत, सोलह, बीस या पच्चीस प्रतिशत। तो साथियों इसमें आपका राइट हो जाएगा सोलह प्रतिशत। ठीक है, बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रख लेना आपको। अगला क्वेश्चन है आपका, ग्लूकोज के पूर्ण ऑक्सीकरण के फलस्वरूप कितने अणु में एटीपी का निर्माण होता है? ग्लूकोज के पूर्ण ऑक्सीकरण में फलस्वरूप कितने अणु में एटीपी का निर्माण होता है साथियों? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दो, अट्ठाईस, अड़तीस, अड़तालीस। तो इसमें आपका राइट हो जाएगा थर्टी एट, अड़तीस। ठीक है, सी ऑप्शन इसमें राइट हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद कर लेना है। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य एक मिनट में कितनी बार सांस लेता है? मनुष्य एक मिनट में लगभग कितनी बार सांस लेता है? सोलह से अठारह, बीस से पच्चीस, बारह से इकतालीस, सत्तर से बहत्तर। तो इसमें आपका राइट हो जाएगा साथियों सोलह से अठारह बार। मनुष्य एक मिनट में सांस कितनी बार लेता है? तो सोलह से अठारह बार। और एक मिनट में यह हमारी हृदय कितनी बार धड़कता है? तो इसमें आपका हो जाएगा बहत्तर बार। ठीक है, अगला आपका क्वेश्चन हो जाएगा, भोजन का ऊर्जा में परिवर्तन कोशिका के किस भाग में होता है? भोजन का ऊर्जा में परिवर्तन कोशिका के किस भाग में होता है? केंद्रक, लाइसोसोम, राइबोसोम, माइटोकॉन्ड्रिया। तो साथियों इसमें आपका राइट हो जाएगा D option, mitochondria. Important question है। अगला आपका क्वेश्चन हो जाएगा, ऑक्सीजन की उपस्थिति में सुक्रोज का कार्बन डाइऑक्साइड एवं जल में ऊर्जा निर्मित होने के साथ पूर्ण रूपांतरण होने को कहते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऑक्सीजन की उपस्थिति में सुक्रोज का कार्बन डाइऑक्साइड व जल में ऊर्जा निर्मुक्त होने के साथ पूर्ण रूपांतरण होने को क्या कहते हैं? वायु श्वसन, अवायु श्वसन, ग्लाइकोलिसिस, जल अपघटन। तो साथियों वायु श्वसन कहते हैं इसको। ए ऑप्शन आपका इसमें राइट हो जाएगा। ठीक है, अगला आपका क्वेश्चन हो जाएगा, हमारी छोड़ी हुई सांस की हवा में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा लगभग कितनी होती है? CO2 की मात्रा कितनी होती है लगभग हमारी छोड़ी हुई सांस में? चार प्रतिशत, आठ, बारह या सोलह प्रतिशत। कितने प्रतिशत होती है साथियों? तो इसमें आपका राइट हो जाएगा साथियों चार प्रतिशत। ठीक है, ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, क्रेब्स चक्र में किसका संश्लेषण होता है? क्रेब्स चक्र में किसका संश्लेषण होता है? लैक्टिक अम्ल का, पायरुविक अम्ल का, ग्लूकोज व एटीपी का, फ्यूमेरिक अम्ल का। तो साथियों इसमें आपका हो जाएगा पायरुविक अम्ल, बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपका हो जाएगा, अनोक्सी श्वसन का अंतिम उत्पाद होता है। अनोक्सी श्वसन का अंतिम उत्पाद होता है CO2 तथा जल, फ्यूमेरिक अम्ल, लैक्टिक अम्ल, पायरुविक अम्ल। तो साथियों इसमें आपका हो जाएगा लैक्टिक अम्ल, सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। अनोक्सी श्वसन का अंतिम उत्पाद होता है लैक्टिक अम्ल। मनुष्य के शरीर में मुख्य नाइट्रोजनीय अपशिष्ट कौन सा होता है? मुख्य नाइट्रोजनीय अपशिष्ट कौन सा होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यूरिया, अमोनिया, यूरिक अम्ल, एमोनियम नाइट्रेट। तो क्या होता है इसमें? यूरिया राइट हो जाएगा साथियों। ठीक है, ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। अगला आपका क्वेश्चन हो जाएगा, मानव शरीर में सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी है? मानव शरीर में सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद कर लेना है। अधिवृक्क ग्रंथि, अवटु ग्रंथि, पीयूष ग्रंथि या अग्नाशय ग्रंथि। मानव शरीर में सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी होती है? पीयूष ग्रंथि होती है साथियों। क्वेश्चन हर एग्जाम में ये पूछा जाता है तो आपको याद कर लेना है। अगला आपका क्वेश्चन हो जाएगा, मनुष्य में रुधिर क्षमता है, मनुष्य में रक्त क्षमता है फेफड़ों में, बोमेन संपुट में, कुंडलित नालिका में, मूत्रवाहिनी में। तो साथियों इसमें आपका हो जाएगा बोमेन संपुट में। मनुष्य का रक्त क्षमता है बोमेन संपुट में, बी ऑप्शन राइट हो जाएगा इसमें। अगला आपका क्वेश्चन हो जाएगा, मूत्र का पीला रंग किसकी मौजूदगी के कारण होता है? मूत्र का पीला रंग किसकी मौजूदगी के कारण होता है? पित्त, लसिका, कोलेस्ट्रॉल, यूरोक्रोम। तो साथियों इसमें आपका राइट क्या हो जाएगा? यूरोक्रोम राइट हो जाएगा, डी ऑप्शन राइट हो जाएगा इसमें। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, कृत्रिम गुर्दा निम्नलिखित में से किस सिद्धांत पर कार्य करता है? कृत्रिम गुर्दा निम्नलिखित में से किस सिद्धांत पर कार्य करता है? परासरण, विसरण, डायलिसिस, सक्रिय परिवहन। तो इसमें आपका हो जाएगा डायलिसिस, ठीक है, सी ऑप्शन राइट हो जाएगा इसमें। अगला क्वेश्चन आपका हो जाएगा, मानव शरीर में यूरिया की यूरिया की अधिकतम मात्रा किसमें पाई जाती है? मानव शरीर में यूरिया की अधिकतम मात्रा किसमें पाई जाती है? रक्त में, हृदय में, मूत्र में या पसीने में? तो कौन सा राइट होगा इसमें? इसमें आपका राइट हो जाएगा साथियों मूत्र में, सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। अगला आपका क्वेश्चन हो जाएगा, स्वेदन निम्न में से किसके लिए महत्वपूर्ण है? स्वेदन शरीर का गंध निकालने के लिए, सामान्य स्वास्थ्य सुधार के लिए, त्वचा के रंध्र को खोलने के लिए, शरीर के तापमान विनियमित विनियंत्रित करने के लिए। तो स्वेदन निम्न में से किसके लिए महत्वपूर्ण है? शरीर के तापमान के विनियंत्रण करने के लिए साथियों, ठीक है, शरीर के तापमान के विनियंत्रित करने के लिए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद कर लेना है। अगला क्वेश्चन आपका हो जाएगा, गर्भाशय में मानव भ्रूण किस द्रव्य में तैरता है? गर्भाशय में मानव भ्रूण किस द्रव्य में तैरता है? कोरियानिक द्रव्य, अम्नीवाटिक द्रव्य, प्लेसेंटल द्रव्य, इनमें से कोई नहीं। तो आपका हो जाएगा आमनीवाटिक द्रव्य में, बी ऑप्शन राइट हो जाएगा इसमें। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, दो युग्मकों के संयोजन को कहते हैं। दो युग्मकों के संयोजन को क्या कहते हैं? निषेचन, परिवर्धक सूचकांक, पुनर्जनन, परगम। तो निषेचन राइट हो जाएगा इसमें। दो युग्मकों के संयोजन को क्या कहते हैं? निषेचन कहते हैं साथियों, ठीक है। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, गर्भाशय में शिशु के विकास की जानकारी हेतु किसका प्रयोग किया जाता है? गर्भाशय में शिशु के विकास की जानकारी हेतु किसका प्रयोग किया जाता है? एक्स किरणें, गामा किरणें, अल्ट्रासाउंड, अल्ट्रावायलेट किरणें। ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है और बहुत बार पूछा जाता है, याद कर लेना है इसको, अल्ट्रासाउंड, ठीक है, सी ऑप्शन राइट हो जाएगा इसमें। और अगला आपका क्वेश्चन हो जाएगा, गर्भाशय में विकसित हो रहे भ्रूण को किस संरचना द्वारा पोषण मिलता है? इसका आंसर आपको कमेंट में बताना है साथियों, मैं अगले वीडियो में इसका आंसर आपको बताऊंगा, ठीक है। और ये है हमारा कल वाला क्वेश्चन जो मैंने आपसे पूछा था पिछले क्लास में, रक्त समूह ओ वाला व्यक्ति किस रक्त समूह के व्यक्तियों से रक्त ले सकता है? इसमें आपने कमेंट में आंसर दिया था, इसमें आपका राइट हो जाएगा साथियों डी ऑप्शन, केवल ओ, ठीक है। रक्त समूह ओ वाला व्यक्ति किस रक्त समूह के व्यक्तियों से रक्त ले सकता है? सिर्फ ओ वाला ओ से ले सकता है और किसी से नहीं ले सकता, और ए बी वाला सभी से ले सकता है साथियों, ठीक है। ए बी है वो सर्वग्राही है, ओ सर्वदाता है। मैं बार बार बता रहा हूँ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद आपको कर लेना है। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद, जय हिंद।